Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम third of January twenty twenty one के न्यूज़ आर्टिकल डिस्कस करेंगे of theindianexpress and second of January की भी डिस्कस करेंगे, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो भी देखेंगे, ठीक है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहली जो न्यूज़ है, regulator to make a statement today. So days after Oxford expert panel clears indigenous Bharat Biotech vaccine. तो जो हेल्थ वर्कर हैं यहाँ पे ड्राई रन चल रहा है, ठीक है। तो ये गुरु तेग बहादुर हॉस्पिटल की न्यू दिल्ली की इमेज है। तो ड्राई रन में बस ये है कि हेल्थ वर्कर्स पे ये चलेगा और उसके बाद ही क्लियरेंस मिलेगी। और तो क्लियरेंस जो है किसके द्वारा मिलती है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं by the Central Drugs Standard Control Organisation, ठीक है। तो इनका एक एक्सपर्ट पैनल होता है, वो ही क्लियरेंस देते हैं। अब यहाँ पे जो D G I, D G C I है, डी सी जी आई, ये क्या करते हैं, स्टेटमेंट देते हैं। सो डी, डी सी जी आई हमारे यहाँ पे सारा कंट्रोल करते हैं, जितने भी मतलब इससे रिलेटेड जो स्टेटमेंट होते हैं या फिर जो कुछ प्रोग्राम होते हैं वैक्सीनेशन से रिलेटेड, ठीक है। तो Drug Controller General of India, और इंडिया में अगर बात करें तो किसको रिकमेंड किया गया है अप्रूवल के लिए, कोविशील्ड को। Covishield the variant of Oxford AstraZeneca vaccine that is being manufactured by under licence in India by Pune based Serum Institute of India, ठीक है। तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा कोविशील्ड है, ठीक है। कोविशील्ड यहाँ पे बनाई जा रही है ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन। एंड दूसरी जो है वो है कोवैक्सीन, ठीक है। Covaxin doctor Viji Somani D C G I के चेयरमैन हैं, to is to clear the two candidates for use of the country's imminent mass vaccination programme. अब दूसरी चीज़ ये है कि जो फ्री वैक्सीन होगी for three crore health care front line workers के लिए, इसको स्टाफ के लिए फ्री किया जाएगा, ठीक है। तो ये अभी बोला गया है। और जो थर्ड प्रायोरिटी ग्रुप है उसके बारे में अभी क्लियर क्लैरिटी नहीं है कि जो मतलब पर्सनस अबव एज फिफ्टी रखें या फिर पर्सन बिलो एज फिफ्टी रखें, जो जिनको कोई कोमॉर्बिडिटीज़ भी हों, ठीक है। तो इसमें अभी क्लैरिटी नहीं है, लेकिन ये बोला गया है कि तीन करोड़ जो हेल्थ केयर हैं और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं तो उनको फ्री में वैक्सीन दी जाएगी। तो हम एक बार डी सी जी आई के बारे में देख लेते हैं और C C D S C O के बारे में देख लेते हैं, सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन। तो Drug Controller General of India ये रिस्पॉन्सिबल है लाइसेंस को अप्रूवल देने के लिए जो स्पेसिफाइड कैटेगरी की ड्रग्स होती हैं, जैसे कि blood and blood products and vaccine, and it comes under the Ministry of Health and Family Welfares and D G C I under gamut of Central Drugs Standard Control Organisation is responsible for approval of licence of drugs, ठीक है। तो ये है इनकी मैन्युफैक्चरिंग की जो क्वालिटी है, स्टैंडर्ड्स हैं, selling, import, distribution of drugs in India, तो इन सबको ये मॉनिटर करते हैं।
And it prepares and maintains national reference standards and it brings about uniformity in enforcement of drugs and cosmetics act. और ये क्या करते हैं, डिस्प्यूट भी जो हो जाते हैं उनको भी एड्रेस करते हैं। And central drugs and standard control organisation के बारे में देखें तो ये इनका भी काम है कि discharging function assign to the central government under the drugs and cosmetics act. Major functions यही हैं कि जो क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं और न्यू ड्रग का जो अप्रूवल होता है और जो अगर इम्पोर्ट है ड्रग का तो उसको क्या करना, रेगुलेटरी कंट्रोल करना उसका, approval of certain licence as central licence approving authority, तो ये सब इसके काम होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो डिस्कस कर लेते हैं। ओशियन ड्रीम से रिलेटेड है, तो एक क्रूज़ है, ये क्रूज़ का नेम है ओशियन ड्रीम, ठीक है। तो ओशियन ड्रीम क्रूज़ लाइनर ये अभी रिसेंटली अराइव हुआ है ये, और ये सिक्सटी वन नंबर का जो है तो ये अलांग में अहमदाबाद में ये पहुंचा और ये बिल्ड किया गया था 1981 में, 1981 में डेनमार्क में, ठीक है। The vessel which weighs 35,265 tons and 205 metre long has about 10 odd decks and can carry about 1400 passenger और 550 क्रू मेंबर्स को ये ले जा सकता है। And it has 670 passenger cabins हैं इसमें, स्पोर्ट डेक्स हैं। तो बस ये है कि अगर ओशियन ड्रीम्स ड्रीम आएगा तो ये क्रूज़ है। और third vessel Soviet built Marco Polo, तो ये भी आएगा अलंग में later this month and the European owner of the 14,000 ton ship, तो ये है, ठीक है। Biggest group of cruise travellers, तो ये कौन है, there is are the most affected by the COVID nineteen sensitive, तो ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं। Hubs for logistics transport soon at Greater Noida, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि जो लॉजिस्टिक हब्स प्रोजेक्ट है is being developed, world class facility से डेवलप हो रहे हैं और यहाँ पे जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो एडिक्वेट होगी, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स होंगे, डी एफ सीज़, ठीक है, जिसमें गुड्स की जो ट्रांसपोर्टेशन है उसको फैसिलिटेट करेंगे। And freight companies and customers will get all facilities at the same point. तो सेंटर जो है इसमें काफ़ी सारे मेंटेनेंस, कंटेनर मेंटेनेंस वगैरह एक्टिविटीज़ होंगी, बट ये क्या करेंगे, वेरियस वैल्यू एडेड सर्विस जो है वो भी प्रोवाइड करेंगे ता, ताकि जो लॉजिस्टिक कॉस्ट होती है वो रिड्यूस हो जाए और बेटर ऑपरेशनल एफिशिएंसी के साथ, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे बोली गई हैं। और Prime Minister to inaugurate Rewari Madar section on freight corridor on January 7। तो अभी रिसेंटली आपको पता होगा कि 46 किलोमीटर जो खुर्जा दादरी लिंक है ये मार्च से इसको रेडी होने के लिए बताया गया है और 53% ये क्योंकि कंप्लीट हो चुका है। And 127 kilometre Rewari Dadri line will be ready by December. काफ़ी सारे प्रोजेक्ट ये कॉरिडोर्स को लेकर चल रहे हैं अभी। और जो ये होगा dedicated freight corridor for commercial operation, this time it's western arm between Rewari and Madar on January seven, days after inaugurating the, अभी रिसेंटली क्या इनॉग्रेट किया, अगर आप न्यूज़पेपर ध्यान से पढ़ रहे हो रेगुलरली तो 351 किलोमीटर का खुर्जा भौपुर सेक्शन, ठीक है, तो ये ईस्टर्न आर्म जो है मेगा प्रोजेक्ट की, तो वहाँ पे ये डेडिकेटेड ये किया गया है। तो एक बार मैं आपको थोड़ा डीपली इसको बता देती हूँ वेस्टर्न फ्रेट कॉरिडोर और ईस्टर्न फ्रेट कॉरिडोर के बारे में, इनकी क्या इंपॉर्टेंस है ये भी हम देखेंगे। So new Bhaupur new Khurja section of eastern dedicate freight corridor, ठीक है। पहले मैं आपको ये मैप से दिखा देती हूँ, ये है सेक्शंस ओपन बाय पीएम, ठीक है। तो ये सहनवाल और यहाँ से ये देखने को मिल रहा है ढाकुनी, ठीक है, और ईस्टर्न डीएफसी यहाँ पे न्यू भौपुर है और ये न्यू खुर्जा यहाँ पे है। तो 351 kilometre new Bhaupur new Khurja section Eastern Dedicated Freight Corridor is built at a cost of rupees 5,750 crore and most of its part passes through UP, ठीक है। तो ये जो मेन जो कानपुर दिल्ली मेन लाइन है तो वहाँ पे ये इसको डिकंजेस्ट करेगा और जो इंडियन रेलवे है हमारी तो उन वहाँ पे काफ़ी तेज़ी से जो ट्रेन्स हैं वो रन करेंगी। और जो यूपी के जो फार्मर्स हैं तो वो भी अपने जो कृषि उत्पाद उनके जो हैं वो फास्टर स्पीड से दूसरे कंट्रीज़ के जो हमारे पार्ट है तो वहाँ पे पहुँच सकेंगे। और जो एक्सपोर्ट कैपेसिटी है इसको इंक्रीज़ करेंगे ये स्टेट की, which is a land locked area and doesn't have any port to send the items abroad. And दूसरी अगर हम बात करें तो प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है eastern dedicate freight corridors operation control centre at Prayagraj, ठीक है। तो इलाहाबाद यूपी में एक क्या किया गया है, ऑपरेशन कंट्रोल सेंटर भी इनॉग्रेट किया गया है। And this will act as the command centre for the entire route length of the E D F Cs. और ये इक्विप्ड होगा स्टेट्स के साथ with all facility and are indigenously design, ठीक है। तो ये इसमें बस यही फैक्ट्स याद रखने हैं कि ये 351 किलोमीटर सेक्शन है of the eastern eastern dedicated freight corridor and operation control centre होगा इन दोनों के बीच में। और 1839 किलोमीटर की जो प्रोजेक्ट है, ठीक है, ये बिल्ड किया गया है। Largest rail infrastructure being built independent India and has been making since 2006। और अगर हम एक मिनिस्ट्री की बात करें, यहाँ पे एक इसकी बात करें dedicated freight corridor corporation of India limited की, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंतर्गत आता है। ये एस पी वी है, एस पी वीज जिसे बोलते हैं special purpose vehicle, task with planning and completion of 3306 kilometre of D F Cs, ठीक है, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स इनकी। एंड इसका जो हेडक्वार्टर्ड है वो कहाँ पे, headquartered in New Delhi and is a public sector undertaking P S U, ठीक है। तो ये planning, development, deployment, monetary resources, इन सब चीज़ों को ये क्या करता है, इंगेज इंगेज करता है इन सब चीज़ों में। Then अगर हम बात करें डीएफसी की तो ये होते क्या हैं dedicated freight corridor. It is a high speed and high capacity railway corridor that is exclusively meant for the transportation of freight, ठीक है। और इन अदर वर्ड्स जो गुड्स होती हैं या कमोडिटीज़ होती हैं तो उनके ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड ये होते हैं। और इसमें सीमलेस इंटीग्रेशन होता है बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर का in the state of the art technology. इसके अलावा मतलब गुड्स और कमोडिटीज़ के लिए नहीं है, पैसेंजर भी कर सकते हैं ट्रेवल। और टू आर्म्स इसकी हैं ए डी एफ सीज, ठीक है। स्टार्ट जो साहनेवाल अभी हमने मैप में देखा लुधियाना से स्टार्ट होता है पंजाब में, और धाकुनी कहाँ पे, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। तो यहाँ पे एंड होता है। And route has coal mines हैं, थर्मल पावर प्लांट्स हैं, यहाँ पे इंडस्ट्रियल सिटीज़ हैं। एंड अगर हम बात करें कितने स्टेट इसमें कवर होते हैं ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर में, इस रूट में, तो पंजाब, देन पंजाब के बाद हरियाणा, फिर UP, then Bihar and Jharkhand and West Bengal, ठीक है। तो ये है। अभी इसको जो फंड कर रहा है वो वर्ल्ड बैंक कर रहा है। ये हमें जानना इसलिए ज़रूरी क्योंकि हमें वेस्टर्न जो फ्रेट कॉरिडोर है उसका भी पता होना चाहिए कि उसकी फंडिंग कौन कर रहा है, ठीक है। तो ये हमने बता दिया है कि जो कानपुर और दिल्ली की जो मेन लाइन है उसको डिकंजेस्ट करेगा and double the speed of freight trains from 25 kilometre per hour to 75 kilometre per hour. Then western dedicated freight corridor की बात करें तो ये अदर आर्म है, is the around 1500 kilometre western dedicated freight corridor. तो ये दादरी जो है यूपी में और जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट है जो मुंबई में, तो यहाँ से ये होते हुए जाता है। और ये मेनली कवर करता है पाँच स्टेट को, ठीक है, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र एंड यूपी। तो ये वेस्टर्न का याद रखना है, ठीक है। और इसकी जो फंडिंग है वो कौन कर रहा है, funded by Japan International Cooperation Agency. और ये कनेक्ट कर रहा है link for eastern and western, aim it is under construction between Dadri and Khurja, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ये देख सकते हैं लुधियाना साहनेवाल यहाँ पे हमने देखा था, और यहाँ पे ये धाकुनी वेस्ट बंगाल, ठीक है, कोलकाता में। तो ये इसका मैप है वेस्टर्न ईस्टर्न कॉरिडोर। ये सारे आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो मैप का, तो फिर हम देखें नेक्स्ट। अभी हम जो दूसरी न्यूज़ है वो डिस्कस कर लेते हैं। Manushi Chhillar chosen for UN campaign, ठीक है। तो जो अगर यहाँ पे एक आता है initiative hashtag orange the world, तो ये मूवमेंट किस चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है। तो ग्लोबल इनिशिएटिव है और हैशटैग ऑरेंज द वर्ल्ड, ये अवेयरनेस रेज करने के लिए है ऑन जेंडर बेस्ड वायलेंस, ठीक है। तो जेंडर बेस्ड वायलेंस में अवेयरनेस रेज करने के लिए ये है। बाकी यहाँ पे कुछ रिजर्व दिए गए हैं जैसे Rajaji tiger reserve, Kedarnath wild division और कॉर्बेट टाइगर रिजर्व, तो ये सारे कहाँ पे उत्तराखंड में हैं लोकेशन वाइज। Then Iran plans twenty percent uranium enrichment as soon as possible, ठीक है। तो यहाँ पे जो सैंक्शंस लगे थे, ठीक है, तो उसमें यहाँ पे ईरान ने दोबारा से मतलब ये बोला गया है कि twenty percent purity of uranium remains well short of the ninety percent required to make a nuclear bomb, so it is much higher than the standard set in 2015 में जो सेट किए गए थे न्यूक्लियर एग्रीमेंट में, जिसमें ईरान को ये बोला गया था कि जो अपना जो यूरेनियम इनरिचमेंट है वो फोर परसेंट से नीचे ही रखेगा। And Iran decisions to be begin enriching to twenty percent a decade ago nearly brought an Israeli strike targeting its nuclear facilities, ठीक है। जो नेट नेटान्स हमने देखा था, उनका जो एक प्रोविंस है जहाँ पे वो सारा ये काम करते हैं, तो वहाँ पे अटैक भी देखने को मिले थे। And a resumption of twenty percent enrichment could see that brinksmanship returns, ठीक है। तो दोबारा से ये हो सकता है यहाँ पे इशू इन सारी कंट्रीज़ के बीच में। एंड हम ये बोल रहे हैं कि we are ready for this and will produce twenty percent enriched uranium as soon as possible, ठीक है। तो ये बोला गया है इनके द्वारा, ईरान के द्वारा। Iran to US avoid Israel trap to provoke war, तो इन्होंने बोला है कि एक तरह से इसराइल क्या कर रहा है, वॉर को ज़्यादा प्रोवोक करने की कोशिश कर रहा है, तो यूएस उससे बचा रहा है। अगर कुछ भी होता है, any fire works will backfire badly, है ना। तो एक तरह से स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ पे चैलेंज किया। How Israel become a leader in vaccinating against COVID nineteen, तो यहाँ पे यही सब बोला गया कि टेन परसेंट जो पॉपुलेशन है इसराइली पॉपुलेशन, तो वहाँ पे वैक्सीनेट किया गया है उनको। एंड तो इतना कुछ खास ही आर्टिकल है नहीं, ठीक है। बाकी हम जो दूसरे न्यूज़ हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे जो वो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स हैं तो उनके कुछ इस तरीके के बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि जो लॉजिस्टिक कॉस्ट होती है वो रिड्यूस हो जाती है, हायर एनर्जी इफ़िशियंसी, फास्टर होता है मूवमेंट का जो गुड्स मतलब गुड्स का जो मूवमेंट होता है वो बहुत तेज़ी से होता है, और इन्वायरमेंट फ्रेंडली होते हैं, and it will provide ease of doing business, helps in generating more employment, ठीक है। और बाकी डीकंजेशन, पंक्चुअलिटी, ये सब हमने देखा ही था, increase capacity. Then next news है industrial corridor nodes at Krishnapatnam and Tumakuru, ठीक है। तो ये भी इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड इकोनॉमी का ही ये पार्ट है। Cabinet approves industrial corridor nodes at Krishnapatnam and Tumakuru. तो ये अगर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की बात करें तो इसमें क्या होता है, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर मतलब ये होता है कि बेसिकली ऐसा कॉरिडोर जिसमें मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट सर्विसेज होती हैं, ठीक है। और ये इंटीग्रेशन होते हैं, इफेक्टिव इंटीग्रेशन होते हैं जो इंडस्ट्री और इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसके बीच में। Industrial corridor constitute world class infrastructure such as high speed transportation network, rail and road, modern airports, ports with state of the art cargo handling equipment. तो ये सारे इसमें होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि जो major industrial and transport infrastructure हैं तो ये हैं। Then global housing technology challenge, तो ये अभी प्राइम मिनिस्टर ने इसके फाउंडेशन इस पर बात की थी कि लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स जो हैं वो चलेगा। ये किसके अंतर्गत? Global housing technology and challenge India, ठीक है। सिक्स साइट्स जो हैं अक्रॉस सिक्स स्टेट, तो यहाँ पे चलेगा। अब लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स है क्या? तो आ, ये इंदौर, मध्य प्रदेश, गुजरात, चेन्नई में, तमिलनाडु में, रांची झारखंड, अगरतला त्रिपुरा, लखनऊ उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो ये यहाँ पे सिक्स स्टेट में ये चलेगा और इसमें वन थाउजेंड जो हाउसेज हैं at each location along with allied infrastructure facility, तो ये सब होंगे इसमें। और ये डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे प्रोजेक्ट कि जो भी मतलब ट्वेल्व मंथ्स के अंदर जो इसमें कैपेसिटी है, तो जो हमारा कन्वेंशनल मेथड था ब्रिक एंड मोर्टार कंस्ट्रक्शन, उससे ज़्यादा ये इकोनॉमिकल होगा, सस्टेनेबल होगा, हाई क्वालिटी ड्यूरेबिलिटी यहाँ पे देखी जाएगी और वैरायटी ऑफ टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ किया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। Then next news है वो देख लेते हैं किससे रिलेटेड है। Climate change in India in twenty twenty one, तो ये कुछ इश्यूज़ बताए गए हैं जो हैं क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, जैसे high vulnerability to climate risk, उसके बाद जो एक्सट्रीम क्लाइमेट क्लाइमेट इवेंट्स हैं तो उनमें जो बढ़ती हुई फ्रिक्वेंसी देख देखने को मिल रही है। अगर हम बात करें इंडिया की तो यहाँ पे 1970 से लेके 2005 के बीच में 250 एक्सट्रीम क्लाइमेट इवेंट्स देखे गए and country recorded 310 extreme climate events after two two thousand five alone. Financial losses बहुत ज़्यादा हुए नाइनटीन नाइन्टी से टू थाउजेंड नाइनटीन में, India incurred losses exceeding hundred billion dollar, ठीक है। बाकी ये कि enhanced intensity of extreme climate events, तो ये है। स्वैपिंग ट्रेंड देखने को मिल रहा है, जो फ्लड प्रोन एरियाज़ हैं are becoming drought prone and vice versa, तो ये सब चीज़ें हो रही हैं, चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे यही सारी चीज़ें बोली गई कि हम क्या कर सकते हैं, इंटरनेशनल कोलेब्रेशन कर सकते हैं, फिनेंसिंग टूल्स जो हैं उसका यूज़ कर सकते हैं, फोकस ऑन इंडिजिनस कम्युनिटीज़ है ना, उनको रिस्टोरेशन कर सकते हैं, और जो ट्रेडिशनल क्लाइमेट रिसाइलेंट प्रैक्टिसेस होती हैं उसको हम कर सकते हैं, अपना सकते हैं। सहायक एन जी क्या है? ये इंडिया का first indigenously designed and developed air droppable container है, ठीक है। Sahayak N G India's first indigenous design and developed air droppable container, और ये G P S aided air dropped container होता है with the capacity to carry a payload of up to fifty K G and can be drop from a heavy aircraft. तो ये सक्सेसफुल टेस्ट किया गया था और डी आर डी ओ के द्वारा विद द इंडियन नेवी इन्होंने मिलके किया था, ठीक है, टेस्ट। देन अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड यहाँ पे कुछ न्यूज़ थी। Subhash Chandra Bose had unfurled in tricolour in Port Blair on thirty December nineteen forty three, ठीक है। फर्स्ट जो भी है फर्स्ट जनवरी से जो न्यूज़ है थर्टीथ जनवरी मतलब थर्टीथ पिछले साल की भी कुछ कुछ वो भी हम देख रहे हैं अभी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था तो जापान ने दो आइलैंड जो थे पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार आइलैंड, ये हमें हैंड ओवर कर दिए थे 1943 में over to his Azad Hind government. तो आज़ाद हिंद गवर्नमेंट की बात करें तो ये सुभाष चंद्र बोस ने अनाउंस किया था establishment of the provisional government of Azad Hind in occupied Singapore. तो यहाँ पे अर्जी हुकूमत आज़ाद हिंद, ठीक है, तो ये सपोर्ट किया गया था जो एक्सेस पावर थी of imperial Japan, Nazi Germany and Italian Social Republic and their allies. तो उसके बाद इन्होंने जो स्ट्रगल थी वो लॉन्च की इंडिया की कि इंडिया को फ्रीडम चाहिए ब्रिटिश रूल से, and the banner of the provisional government in exile during the later part of the second world war. तो यहाँ पे यही चीज़ें बताई गई हैं कि कौन उसका पार्ट था। और अगर हम बात करें यहाँ पे कैप्टन लक्ष्मी जो थी वो भी एक वुमेन ऑर्गेनाइजेशन की टीम थी, है ना, जो एस ए अय्यर जिसको हेड कर रहे थे public publicity and propaganda wing. Revolutionary leader Rash Behari Bose was designated as the supreme adviser. और सुभाष चंद्र बोस की बात करें तो ये प्रेसिडेंट रह चुके हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के दो बार। इंडियन नेशनल कांग्रेस के दो सेशन हुए थे, एक 1938 का हरिपुर सेशन, दूसरा था 1939 का त्रिपुरी सेशन, ठीक है। तो इसमें ये मेन प्रेसिडेंट रहे थे और उन्होंने उसके बाद 1939 में कांग्रेस प्रेसिडेंटशिप से रिज़ाइन कर दिया था और इन्होंने ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी विद इन कांग्रेस, है ना, इन बंगाल। तो ये है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है that is related to health. Health से हमने देख लिया है। Status of kala azar in four state reviewed. तो यहाँ पे काला आज़ार के बारे में बात की गई है, जो हमारे मिनिस्टर हैं Harshvardhan ji, union minister of health and family welfare. तो उन्होंने चार जो डिस्ट्रिक्ट हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, तो यहाँ पे ही ये स्टेटस जो था इसको रिव्यू किया है। And fifty four district in these four state that are currently affected by kala-azar with sporadic cases and other states like Assam, H P, J and K, Kerala, Sikkim and Uttarakhand, ठीक है, J and K union territory. Risk based satisfied stratified approach needs to be formulated. तो ये बस यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं। ये जो काला अज़र है अगर हम उसकी बात करें तो ये endemic to India, endemic states के बारे में हमने देख लिया कि कौन कौन से स्टेट है, Bihar, Jharkhand, West Bengal, UP. And अगर थर्टीथ नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें तो जो एलिमिनेशन था वो सिक्स सेवनटीन ब्लॉक्स में अचीव किया गया against five ninety six blocks last year, sixty percent reduction compare to two thousand nineteen. अब ये जो डिजीज़ होता है ये caused by infection with leishmania parasites, ठीक है, और जिसमें visceral leishmaniasis is spread by sand fly bites. तो ये जो हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उनको अफेक्ट करते हैं सीधा, usually the spleen, liver and bone marrow. And some people have no symptoms, but अगर जो सिम्टम होते हैं किसी को तो जैसे उसमें फीवर हो जाता है, वेट लॉस होता है, स्वेलिंग ऑफ द स्प्लीन और liver, medication exist to kill the parasites.
If left untreated severe cases are typically fatal. ठीक है, तो सेकंड लार्जेस्ट जो पैरासाइट किलर, पैरासिटिक किलर होता है in the world after malaria, kala azar होता है। And it results in a 95% fatality rate if the patients are not treated. ठीक है, तो ये सब इसके कुछ फैक्ट्स हैं। अब यहाँ पे आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं अगर आपने सुना है। So kala azar is endemic in which of the following states in India? So one option Bihar, Jharkhand, Chhattisgarh, Orissa, West Bengal. Select the correct code. ठीक है, तो करेक्ट कोड को आपको सेलेक्ट करना है। One two three only, four and five only, two four five only, one two and five only. Consider the following statement regarding kala azar. It is caused by infection with Leishmania fungus. तो ये क्या सही है? वाइसरल जो leishmaniasis is spread by sand fly bites. तो इसमें भी आपको करेक्ट ऑप्शन चूज़ करना है। ठीक है, तो आप इसको अपने नोट्स में ऐड कर सकते हो या फिर आप आंसर कमेंट सेक्शन में कर सकते हो। So related to health, what is anaemia? तो अभी जो Indian national family health survey है 2019-20 का, तो उसमें ये बोला गया है कि जो इंडियन वुमेन है और जो चिल्ड्रन है तो वो बहुत ज़्यादा एनीमिक हैं। ठीक है, एनीमिक कैसे हैं? एनीमिया होता क्या? Anaemia the condition of having lower than normal number of red blood cells. जब आर बी सीज जो होती हैं बहुत ज़्यादा लोअर होती हैं नॉर्मल नंबर से, तो, तो हीमोग्लोबिन की मतलब जो कमी हो जाती है। So it can make one feel tired, cold, dizzy and irritable and short of breath among other symptoms. तो a diet which does not contain enough iron, आपकी डाइट में अगर इनफ आयरन नहीं है, फॉलिक एसिड नहीं है, विटामिन बी ट्वेल्व नहीं है, तो ये सारे ही क्या होते हैं, कॉमन कॉज होते हैं ऑफ एनीमिया। अगर हम एनीमिया की बात करें तो जो आयरन डिफिशेंसी और विटामिन बी ट्वेल्व है उसकी डिफिशिएंसी, ये टू कॉमन टाइप्स होते हैं एनीमिया के इंडिया में। वुमेन की बात करें तो आयरन डिफिशिएंसी जो प्रिवलेंस होता है वो मेन से कम क्यों होता है? क्योंकि मेंस्ट्रुअल आयरन लॉसेस की वजह से, ठीक है, तो मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम पे एक्सेसिव ब्लीडिंग की वजह से, and the high high iron demands of a growing foetus during pregnancy and lack of millets in the diet due to over dependence on rice. हम मतलब डाइट भी हमारी राइस और वीट पे ही ज़्यादा हम डिपेंडेंट रहते हैं, इसकी वजह से हम ग्रीन और जो लेफी वेजिटेबल्स होते हैं उनका हम इनसफिशिएंट कंजम्पशन करते हैं, सफिशिएंट तरीके से हम उनको नहीं कंजम कंजम्पशन कर पाते हैं। तो इस वजह से ये सारे कारण हैं एनीमिया ज़्यादा हो रहा है जो हमारी कंट्री में। देन I R से रिलेटेड जो न्यूज़ है, अर्जेंटीना लीगलाइजेशन ऑफ अबॉर्शन। तो Argentina has legalised abortion up to fourteen week of pregnancy. ठीक है, तो इससे पहले ये होता था कि यहाँ पे इलीगल बोला जाता था और अनसेफ प्रोसीजर फॉलो होते थे, बिकॉज उस टाइम पे अबॉर्शन जो था वो अर्जेंटीना के जो लॉ थे उसके अगेंस्ट था। अभी for women from socially socio economically disadvantaged background the scope of the to safe medical procedure for abortion was even narrower. तो यही एक न्यूज़ है। Then.
एक आप क्वेश्चन आपके लिए ये है, Asian Development Bank is headquartered at which of the following? तो चाइना में है, इंडिया में, मलेशिया में या फिलीपींस में, कहाँ पे है? ठीक है, तो यही है। बाकी का जो भी अगर आपको पीडीएफ चाहिए, बाकी के जो हैं नोट्स अगर उनके चाहिए आपको, यहाँ पे दिसंबर के हैं, मतलब दिसंबर अगस्त से लेके दिसंबर के पूरे नोट्स हैं। अगर पीडीएफ चाहिए, इनके नोट्स चाहिए आपको, तो आप अपने कमेंट सेक्शन में आप आईडी मुझे लिख सकते हो, तो I will share through Google Drive. ठीक है, thank you, have a nice nice day ahead.